हेलो दोस्तों, welcome back to new video. उम्मीद करते हैं आप सभी बहुत ही अच्छे होंगे। दोस्तों ये वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट प्लस इंटरेस्टिंग होने वाली है। इस वीडियो में दोस्तों हम बात करेंगे अपकमिंग RS 200 के बारे में, जिसका दोस्तों इंडियन मार्केट में बहुत दिनों से इंतज़ार किया जा रहा है कि ये बाइक इंडियन मार्केट में आएगी, इंडियन मार्केट में आएगी, लेकिन दोस्तों फ़िलहाल अभी तक इस बाइक को इंडियन मार्केट में नहीं लाया गया है। सो इस वीडियो में इस बाइक के बारे में कंप्लीट बात करने वाले हैं दोस्तों कि कब तक ये बाइक इंडियन मार्केट में आएगी, क्या क्या कंपनी इसमें चेंजेस करने वाली है, सारी चीज़ें मैं आपको डिटेल्स में बताने वाला हूँ। तो चलिए फिर आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। अगर चैनल पे पहली बार आए तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को ऑन कर लीजिएगा, ताकि ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो के नोटिफिकेशन भी आप तक पहुँचते रह सकें। चलिए फिर आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले दोस्तों बात कर लेते हैं अपकमिंग आरएस में हमें क्या क्या चेंजेस देखने को मिलेंगे, कंपनी यहाँ पे क्या क्या चेंजेस कर सकती है। दोस्तों इस बाइक में जो सबसे पहला चेंज होने वाला है वो होने वाला है दोस्तों इस बाइक के स्पीडोमीटर में। स्पीडोमीटर को लेकर काफ़ी दिनों से बोला जा रहा है कि भाई आरएस में अब ऑब्वियस सी बात है कि फुली डिजिटल मीटर आना चाहिए, डिजिटल मीटर आना चाहिए, डिजिटल मीटर आना चाहिए, बट टीन लाओ अभी तक इस बाइक में डिजिटल मीटर नहीं आया है। बट आपको मैं क्लियर करना चाहूँगा दोस्तों, अब आप लोगों को बाइक में डिजिटल मीटर फाइनली देखने को मिलेगा। जी हाँ, RS 200 जो नेक्स्ट अपडेट आने वाला है इस बाइक में, इसमें आपको फुली डिजिटल मीटर मिलेगा, जिसमें आपको नए नए फीचर मिलेंगे इंक्लूडिंग मोबाइल कनेक्टिविटी, जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट रखता है इस बाइक के लिए। दोस्तों दूसरा जो अपडेट होने वाला है वो होने वाला है इस बाइक के डिज़ाइन में। देखिए डिज़ाइन को लेकर भी भाई ऑब्वियसली बात है कि अब बाइक में चेंजेस करने का टाइम आ चुका है। देखिए आरएस अभी जितने सालों से आ रही है इंडियन मार्केट में, ऑलमोस्ट इस बाइक को आते सात से आठ साल से ऊपर हो गए हैं, I think दस साल हो गए यार, लेकिन अभी तक कंपनी ने इस बाइक में कलर के अलावा कोई चेंजेस नहीं किया है और कलर के अलावा कंपनी ने कोई भी काम नहीं किया है इस बाइक में। तो आपको मैं क्लियर करना चाहूँगा कि अब दोस्तों बाइक में जो है आपको नया डिज़ाइन मिलेगा। जो फ्रंट डिज़ाइन है लाइट वाला वो थोड़ा चेंज होगा, रियर की जो टेल लाइट है वो चेंज होने वाली है और इसका जो साइड पैनल है वो भी कंपनी चेंज करने वाली है। तो ये भी एक जो नया अपडेट है वो आपको बाइक में मिलने वाला है। दोस्तों इसका जो नेक्स्ट अपडेट होगा वो होगा इस बाइक की लाइटिंग्स में। अब आपको पता है दोस्तों अभी भी आप लोगों को लाइट जो है अभी भी हेलोजन प्रोजेक्टर लाइट देखने को मिलती है, बट अगर आप देखें तो आज की डेट में भाई N S one sixty, N sorry N one sixty, N two fifteen की सभी में आपको L E D projector light देखने को मिल रही है। तो बताओ क्या ज़माना आ गया कि अभी तक ये लोगों ने आर एस में L E D projector light नहीं दिया है। बट हंड्रेड एंड टेन परसेंट जो नई वाली आर एस आएगी उसमें दोस्तों आप लोगों को जो है L E D projector light देखने को मिलेगा हंड्रेड एंड टेन परसेंट, जो कि इस बाइक के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रखता है। दोस्तों इस बाइक का जो नेक्स्ट अपडेट होने वाला है दोस्तों वो होने वाला है इस बाइक के इंजन में। अब इंजन में क्या चेंज होगा, देखिए इंजन में कोई बहुत बड़ा कुछ चेंज होने वाला नहीं है। इंजन ऑलरेडी हालांकि इस बाइक का काफ़ी प्रीमियम और काफ़ी अच्छा है, बट कुछ चीज़ों की कमी है, कंपनी वो चीज़ यहाँ पे ऐड कर सकती है। दोस्तों इंजन में जो ऐड होगा वो होने वाला है दोस्तों सबसे पहले इस बाइक में स्लीपर क्लच। जी दोस्तों अभी भी आप लोगों को इंजन में स्लीपर क्लच देखने को नहीं मिलता, जो कि इस बाइक के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रखता है। तो बाइक में आपको सबसे पहला अपडेट मिलेगा स्लीपर क्लच, और बाइक में क्विक शिफ्टर भी देखने को मिल सकता है। और बहुत सारे लोग तो ये भी बोल रहे हैं कि इस बाइक में अब हमें I think I think ना भाई कि राइड बाय वायर भी कंपनी दे दे।
चांसेस थोड़े से कम है, अगर दे देती है कंपनी तो भैया ये बहुत बड़ी बात हो जाएगी, बहुत बड़ी बात। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट अपडेट होने वाला है इस बाइक के दोस्तों ब्रेकिंग में। अब ऑब्वियसली बात है यार, ब्रेकिंग में भी कंपनी को काम करना पड़ेगा, क्योंकि यार इसकी जो ब्रेकिंग है है तो बहुत ज़्यादा अच्छी है, यहाँ पे कोई डाउट नहीं है, लेकिन ब्रेकिंग में क्या अपडेट करना पड़ेगा, इसकी जो फ्रंट प्लेट है बड़ी होने वाली है, इसमें आपको 300 mm से 320 mm की प्लेट मिलने वाली है और बहुत ज़्यादा चांसेस है कि आरएस में जो है हमें फोर पिस्टन जो कैलिपर्स है वो भी कंपनी यहाँ पे ऑफर कर सकती है। तो ये भी एक जो अपडेट है दोस्तों बाइक में मिलेगा। इस बाइक का जो नेक्स्ट अपडेट होने वाला है दोस्तों वो होने वाला है इस बाइक के सस्पेंशन में। अब आप समझिए कि इन्होंने अपनी एन एस वन सिक्सटी में तक भाई U S D fork suspension दे दिया है, बट ये लोग अभी तक अपनी आर एस में U S D fork suspension नहीं दिया। अब आप सोचिए कितना बड़ा माइनस पॉइंट है जी, ये बहुत बड़ा माइनस पॉइंट है, कंपनी को ये चीज़ ध्यान देना चाहिए और बाइक में U S D fork suspension भी डालना चाहिए। तो ये भी एक जो अपडेट है वो बाइक में होगा दोस्तों। और इस U S D fork suspension इसके थोड़े अच्छे रहेंगे, यानी जैसे एकदम पतले नहीं रहेंगे थर्टी वन एम एम वाले, इसमें मिनिमम आपको फोर्टी एम एम के आसपास के मिलेंगे। दोस्तों इसका जो नेक्स्ट अपडेट होने वाला है वो होने वाला है इस बाइक की टेल लाइट में। अब आपको पता है कि जो टेल लाइट का डिज़ाइन है वो भी काफ़ी दिन हो गया और काफ़ी दिन से वैसा ही आ रहा है, उसमें कोई कुछ खास नहीं आया, कंपनी ने कोई कुछ नया नहीं लाया और टेल लाइट का डिज़ाइन आजकल लोगों को पसंद भी नहीं आ रहा। अब टाइम आ चुका है कि कंपनी टेल लाइट के डिज़ाइन को चेंज करना चाहिए और नया जो टेल लाइट है इस बाइक में लाना चाहिए। तो ये भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट अपडेट रहेगा इस बाइक के लिए और ये चीज़ कंपनी को भाई लाना ही चाहिए। ठीक है, बाकी दोस्तों आर एस टू हंड्रेड में आपको और भी नए चेंजेस मिलेंगे, क्योंकि इसमें आपको नए ग्राफिक है, नए कलर ऑप्शन भी देखने को मिलेंगे। तो कंपनी नए ग्राफिक है, नए कलर ऑप्शन कैसा ला रही है वो तो आने के बाद ही पता चलेगा, बट I hope company जो भी ग्राफिक एंड कलर ऑप्शन देगी वो काफ़ी बेहतरीन और काफ़ी अच्छा होने वाला है। तो ये भी अपडेट आपको दोस्तों बाइक में मिल जाएगा। बाकी कौन कौन इसका वेट कर रहा है नीचे कमेंट करना। बात करें दोस्तों प्राइस के बारे में तो ऑब्वियसली बात है नई बाइक आएगी तो प्राइस बढ़ेगा, अराउंड पाँच से सात हज़ार रुपये के आसपास का प्राइस बढ़ सकता है। ठीक है, शुरू में, बाद में तो फिर कंपनी और बढ़ाने लगती है। और लॉन्च डेट ये नेक्स्ट ईयर ही आपको मिलेगी, इस साल तो फिलहाल हमें ये नहीं मिलेगी। बाकी देखते हैं फिर कब तक आ रही है, कौन कौन इसका वेट कर रहा है, प्लीज़ नीचे कमेंट करके ज़रूर बताना। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। लव you all, जय हिंद, वंदे मातरम।